हम नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग में आगे बढ़ते हुए इसकी एक और टेक्निक जिसको हम या सैम्पलिंग प्रोसीजर जिसको आप Purposive Sampling कहते हैं और कभी कभार आपको लिटरेचर में इसके लिए लफ्ज़ जजमेंटल सैम्पलिंग भी लिखा हुआ मिलेगा, इसके बारे में थोड़ी सी गुफ्तगू करते हैं। ये कॉन्सेप्ट मेरे ख्याल में उनमें उन कॉन्सेप्ट्स में शामिल है जो सबसे ज़्यादा मिसपरसीव्ड होते हैं लोगों में। पर्पजिव से यहाँ मुराद ये है कि आपका पर्पस ऑफ रिसर्च, आपके रिसर्च क्वेश्चंस, ऐसी सूरत हाल जिसमें आपको किसी बहुत ही स्पेसिफाइड इशू पे कोई डाटा चाहिए। मिसाल के तौर पे मुझे क्रिकेट के बारे में या क्रिकेट में भी बॉलिंग के बारे में कोई डाटा कलेक्ट करना है, तो मुझे चाहिए कि मैं अपने सैंपल में वो लोग लूँ जो कि बॉलिंग के माहिर हैं और रिकग्नाइज्ड हैं इस काम के लिए। पाकिस्तान में फ़र्ज़ कर लीजिए फ़ास्ट बॉलर्स जो हैं, मैं चाहता हूं कि उनकी अच्छी तरह से हम आगे सिलेक्शन कर सकें या उनके वो हमारे यहाँ अच्छे बॉलर पैदा हों, तो इस बात के लिए मुझे जो डाटा लेना होगा वो साफ ज़ाहिर है क्रिकेटर्स में से भी एक स्पेसिफाइड ग्रुप है आगे। जब भी कोई रिसर्चर अपनी रिसर्च में किसी बहुत ही स्पेसिफिक इशू को डिस्कस कर रहा होता है और उसके लिए डाटा कलेक्ट करना चाहता है, तो उसके पास ऑप्शन ये है कि वो Purposive Sampling कर ले। Purposive Sampling में रिसर्चर की, हम कहते हैं अमूमन के रिसर्चर चूज़ करता है किन लोगों से डाटा लेना है, लेकिन रिसर्चर अपनी विल पे चूज़ नहीं करता, रिसर्चर एक क्राइटेरिया पे चूज़ करता है। वो क्राइटेरिया जो है वो फ़र्ज़ कर लीजिए नॉलेज पे बेस हो सकता है, वो लोगों की एक्सपर्टीज़ पे, उनके एक्सपीरियंस पे, उनकी यूनिकनेस पे जो है वो बेस कर सकता है। लेकिन वो एक क्राइटेरिया ले डाउन करेगा कि जो चीज़ मैं हासिल करना चाहता हूँ डाटा में, उसको देने के लिए जो लोग इस क्राइटेरिया पे पूरे उतरेंगे मैं उनमें से सैंपल सेलेक्ट करूँगा। सो उस फ़र्ज़ कर लीजिए मैंने बॉलर्स से डाटा लेना है क्रिकेट में, तो मैं कहूँगा अच्छा यार जिसने टेस्ट मैच खेले हों, इतने टेस्ट मैच खेले हों, जिसने कम अज़ कम इतनी स्पीड से बॉलिंग की हो, जिसकी कम अज़ कम इतनी विकटें इंटरनेशनल क्रिकेट में मौजूद हों, तो मैं एक क्राइटेरिया सेट कर दूंगा। और ये क्राइटेरिया यकीनन रिसर्चर सेट करता है और रिसर्चर इस क्राइटेरिया के लिए जो मयार रखता है वो उसका रिसर्च क्वेश्चन होता है जिसकी बुनियाद, जिसको जवाब देने के लिए उसने ये डाटा इकट्ठा करना है। सो इसको आप पर्पस कहते हैं। यहाँ पर्पस से मुराद इसके अलावा और कुछ नहीं है जी, बस इतनी सी बात है कि वो क्राइटेरियन सेट करना और उस क्राइटेरियन के अगेंस्ट लोगों को मुंतखब करना।
अब किताबों में जब आप पढ़ेंगे ना जी, तो Purposive Sampling और जजमेंटल सैम्पलिंग को आपस में एट टाइम्स नहीं बल्कि बहुत ज़्यादा दफ़ा एक ही चीज़ कहा गया है, जबकि मेरी राय में इनमें बड़ा डिस्टिंक्ट फ़र्क है जी। एक वो फ़र्क यूँ है कि जजमेंटल से मुराद, देखिए Purposive Sampling में क्या था, एक क्राइटेरिया मैं बना सकता हूँ अपने रिसर्च क्वेश्चन को सामने रखते हुए और फिर उस क्राइटेरिया पे पूरे उतरने वाले लोग सैंपल में आ जाएंगे। जजमेंटल में ज़रूरी नहीं है कि मैं कोई क्राइटेरिया बनाऊं, मुमकिन है कि मैं अपनी ज़ाती जजमेंट इस्तेमाल करता हूं एज ए रिसर्चर। यानी Purposive में बेसिस ऑफ सिलेक्शन क्राइटेरियन है, जजमेंटल में basis of selection judgement of the researcher है। हाँ, अब ये इम्कान मौजूद है कि मेरी वो जजमेंट रैशनल हो और एट टाइम्स इरेशनल भी हो सकती है। मतलब मैं किसी को, मेरी राय में कोई शख्स इस काम के लिए अच्छा डाटा दे सकता है या एक्सपर्ट है, जबकि वो उस चीज़ के लिए रिकग्नाइज ना हो मुल्क में, तो मैं फिर भी उससे डाटा ले लूँगा। अब क्योंकि पीछे कोई क्राइटेरियन नहीं था, इम्कान है कि नहीं था, सिर्फ मेरी जजमेंट थी। जब लोग इसको एक ही कहते हैं तो असल में वो ये एज्यूम कर रहे होते हैं कि जजमेंटल जो भी होगी उसके पीछे भी रिसर्चर कोई ना कोई क्राइटेरिया बना के बैठा होगा, जिसका बहुत इम्कान है कि बनाओ, लेकिन इसका ये भी इम्कान मौजूद है कि कोई क्राइटेरिया ना बनाओ, उसकी ज़ाती जजमेंट, उसकी ज़ाती ऑब्जर्वेशन, राय से बनता और कोई यूनिफॉर्म चीज़ पीछे मौजूद ना हो फॉर सिलेक्शन ऑफ इंडिविजुअल। तो मैं Purposive Sampling को और जजमेंटल सैम्पलिंग को थोड़ा सा डिफ्रेंशिएट करता हूँ, लेकिन मैंने इनको इकट्ठा लिखा इसलिए है कि आप जब भी किताबें पढ़ेंगे तो बहुत सारी किताबों में ये आपको एक दूसरे के अल्टरनेट के तौर पे या एक ही चीज़ के दो नामों के तौर पे नज़र आते हैं। मैं एक दफ़ा फिर इयादा करता हूँ इस बात का कि आप इसमें फ़र्क देख सकें। सेम तो आपको हर जगह लिखा हुआ मिलेगा ही, मेरे नज़दीक इसमें फ़र्क ये होता है कि Purposive Sampling में रिसर्चर एक क्राइटेरियन बयान करता है, उस क्राइटेरियन की बुनियाद सेलेक्ट होने वाले लोगों का नॉलेज, उनका एक्सपर्टीज़, उनका एक्सपीरियंस, उनकी यूनिकनेस हो सकती है। लेकिन जब भी उसने वो क्राइटेरिया ले डाउन कर दिया, बना दिया, तो अब सिलेक्शन उसके अगेंस्ट होगी। अब रिसर्चर की चॉइस उसमें उस तरह से मुदाखलत नहीं कर सकती। जबकि जजमेंटल सैम्पलिंग के अंदर रिसर्चर क्राइटेरिया बना भी सकता है और एट टाइम्स ना भी बनाए तो इवन then वो अपनी सिर्फ अपनी पर्सनल ऑब्जर्वेशन की बुनियाद पे, पर्सनल कन्विंस होने की बुनियाद पे वो लोगों को सिलेक्ट कर सकता है।
और उसके पीछे कोई फ्रेमवर्क या कोई क्राइटेरिया होना ज़रूरी नहीं है। हो भी सकता है लेकिन ना भी हो, इवन देन वो जजमेंटल सैम्पलिंग कहलाएगी। सो आप इतना सा फ़र्क इसमें ज़रूर समझ लीजिए। बाकी कॉन्सेप्ट के लिहाज से सिंपल बात है, अपना रिसर्च क्वेश्चन सामने रखें, क्राइटेरिया मुकर्रर करें, उस क्राइटेरिया पे पूरे उतरने वाले लोगों को मुंतखब कर लें, हम कहेंगे आपने Purposive Sampling का इस्तेमाल किया।